नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. आज मैं बात करूंगा बैंकों के निजीकरण की, यानी कि प्राइवेटाइजेशन की। क्यों करूंगा? क्योंकि आज बावन साल पहले इसी महीने में, जुलाई उन्नीस, बावन साल पहले नाइनटीन सिक्सटी नाइन में हमारे देश में कई बड़े बैंकों का नेशनलाइजेशन यानी कि राष्ट्रीयकरण किया गया था। बिल्कुल उसी का उल्टा अभी किया जा रहा है, क्योंकि बताया जाता है कि जो सरकारी बैंकें हैं ये बिल्कुल नाकामयाब हैं, ये तो लॉस बनाती है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा करप्शन है, यहाँ पे काम नहीं करते हैं बाबू लोग, आप जाओ तो कुछ भी टाइम पर नहीं होता है। इसलिए इनको अच्छा बनाने के लिए इनका निजीकरण करना चाहिए, क्योंकि जो निजी क्षेत्र है यानी कि प्राइवेट सेक्टर है वहाँ पे सब कुछ अच्छा होता है। खैर उसके बाद तो आप छोड़िए, आपने Yes Bank देखा है, आपने ये भी देखा है कि ICICI Bank ने खुद अपना एक इन्वेस्टिगेशन किया था, जो कि ICICI Bank के चीफ हैं उनके खिलाफ। आप जानते हैं कि ऐसे बहुत सारे सवाल जो निजी बैंक है, प्राइवेट सेक्टर बैंक है, उन पर भी उठे हैं। खैर आज मैं बात करूंगा तो मैं बात करूंगा इस चीज़ की कि सबसे पहले कि राष्ट्रीयकरण क्यों किया गया था। देखिए, किसी भी इकोनॉमी में अगर आधुनिक इकोनॉमी, जिसको हम मॉडर्न इकोनॉमी कहते हैं, उसमें अगर आपको कुछ भी बनाना हो, कोई भी बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करना हो, कोई भी बड़ी फैक्ट्री खड़ी करनी हो, कोई भी चीज़ चालू करना, तो आपको उसके लिए क्या चाहिए? पैसा, है ना। अब या तो आपके बाप दादाओं ने पैसा दिया हुआ है, आपका पारिवारिक बहुत सारा धन है जिसको हम कहते हैं इनहेरिटेड पूंजी, हाँ, जो आपको पहले से मिला हुआ है, या आपको चाहिए होगा लोन, कहीं से बैंक से आपको पैसे की जरूरत होगी। सरकारों को भी अगर कोई काम करना होता है तो कुछ तो वो टैक्स से करते हैं, नहीं तो बाकी वो पब्लिक से लोन उठाकर करते हैं। जितने भी बॉन्ड होते हैं, Tax saving बॉन्ड, इन सब पर, इन सब यहाँ से वो लोन उठाते हैं और फिर वो बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट, बड़ा ब्रिज, बड़ा डैम, बड़ा, बड़ी हाईवे, इन सब के लिए उनको करना पड़ता है। बड़े जितने भी निजी क्षेत्र के भी प्रोजेक्ट हैं, चाहे वो स्टील कंपनी हो, पावर सेक्टर का कंपनी हो, बड़ा कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट हो, सब लोन से ही करते हैं। और 1969 से पहले क्या होता था, बड़े-बड़े पूंजीपतियों के हाथ में सबका पैसा होता था, क्योंकि जो पैसा हम बचाते हैं, बचत करते हैं, जो उसको हाउस होल्डिंग सेविंग्स कहा जाता है, यानी कि पारिवारिक बचत, हाँ, वो सारा पैसा इनके हाथ में होता था और ये इस पैसे को अपने कंपनी को दे देते थे, बड़े सस्ते इंटरेस्ट रेट पर दे देते थे और इससे उनको बहुत फायदा होता था, क्योंकि सारी इकोनॉमी में जितना भी पैसा फ्लो कर रहा है वो सारा इनके दखल में होता था। ठीक है, जो लोग बाहर से लेना चाहते थे, कुछ लोन लेना चाहते थे, बड़ी मुश्किल से उनको लोन लेता मिलता था। कुछ बड़े-बड़े उद्योगपतियों के हाथ में देश का सारा बैंकिंग सिस्टम था।
ठीक है। और बाकी जिनको प्रायोरिटी सेक्टर कहा जाता है, जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर हुआ, एग्रीकल्चर हुआ, यानी कि खेती और किसानों को लोन, किसानों को कभी भी ये जो ऑर्गेनाइज्ड बैंकिंग सेक्टर है इनसे कभी भी लोन नहीं मिलता था। तो 1969 में जब इंदिरा गांधी ने अपने पॉलिटिक्स के लिए, गरीबियों के लिए नहीं, अपने पॉलिटिक्स के लिए, ताकि वो कांग्रेस के अंदर जो सिंडिकेट जो उनके खिलाफ था उनको हरा सके, तो उन्होंने ये नेशनलाइजेशन का एक प्रोसेस स्टार्ट किया, यानी कि राष्ट्रीयकरण का, जिससे किसानों को भी फायदा हुआ, छोटे जो ट्रेडर हैं उनको भी फायदा हुआ, बहुत लोगों को फायदा हुआ। हाँ, सबसे ज़्यादा फायदा जो हुआ वो अमीरों को ही हुआ, लेकिन कुछ अमीर पूंजीपतियों के हाथ में जो पैसा सारा था वो उनके हाथ से निकलकर अब थोड़ा सा वाइड हो गया, थोड़ा ज़्यादा लोगों के पास ये पैसा का कहाँ हम सरकारों को चाहिए यही जो राष्ट्रीय बैंकें हैं, सरकारी बैंकें हैं, वो इससे गरीबों तक, छोटे किसानों तक, छोटे जितने भी कामगार हैं, छोटे व्यापारी हैं, उन तक पैसा पहुंचाए। उसके जगह ये ज़रूर हुआ कि सरकारी बैंकों ने भी करप्शन के चलते बड़े-बड़े उद्योगपतियों को बड़े लोन दिए हैं और उन उद्योगपतियों ने वो लोन को लेकर कभी वापस नहीं किया। और हम जानते हैं इसको खराब लोन का जो क्राइसिस हमारे देश में। लेकिन अब कहा, क्या कहा जा रहा है? कहा जा रहा है कि ये जब जो हुआ, ये इसका कारण ये नहीं है कि करप्शन हुआ या उद्योगपतियों ने पैसे की लूट मचा दी, ये नहीं है। ये है कि सरकारी बैंक ही नहीं होने चाहिए, सरकारी बैंक ही नहीं होने चाहिए। मतलब आप देखिए, इसका मतलब है कि जिन्होंने चोरी किया है उनकी गलती नहीं है, जिन्होंने पैसे अपने घर में रखे थे उनकी गलती है। मतलब अगर आपके घर में चोरी हो गई तो आपकी गलती है, चोर की गलती नहीं है, यही कहा जा रहा है। और सरकारी बैंकों को कहा जा रहा है कि ये लॉस करते हैं, इनका घाटा होता है, इनको बेच दो। हाँ, और ये बेचकर सरकार के हाथ में पैसा आएगा। सरकार को इन सब बिजनेस में रहना ही नहीं चाहिए। एक दो बैंक सरकार रखेगी, बाकी सब जो है इनको बेच दो, जो प्राइवेट सेक्टर है उनको बेच दो। इससे क्या होगा? पहली बात है, सबसे पहली बात जो हमें याद रखना चाहिए इसमें, वो ये है कि सरकारी बैंक का काम सिर्फ प्रॉफिट बनाना नहीं, मुनाफा बनाना नहीं है। प्रायोरिटी सेक्टर, किसानों को, गरीबों तक पैसा पहुंचाना है, क्रेडिट यानी कि लोन पहुंचाना, ये है काम सरकारी सेक्टर का। प्रॉफिट मोटिव इनका नहीं है। हमने इसको 90 के दशक से बदल के कर दिया है कि जो प्रॉफिट नहीं बना सकता है वो खराब है। 90 के दशक से क्या, ये 80 के दशक से शुरू हो गया था कि अगर ये प्रॉफिट नहीं बना सकते इसका मतलब ये खराब हो गए। ये नहीं कि ये प्रॉफिट इसलिए नहीं बनाते क्योंकि ये गरीबों का फायदा पहुंचाते हैं।
बहुत सारे देशों में जो चीज़ फ्री में दिया जाता है उसे प्रॉफिट नहीं होता है, चाहे वो बड़े बड़े देश हो, यूके हो या यूरोप के बड़े देशों, वहाँ पे प्रॉफिट नहीं होता है, सरकार देती है ताकि सबको फायदा हो। लेकिन हमारे देश में ये हुआ है कि सरकारी बैंक अगर प्रॉफिट पूरा नहीं कर रही है, उनका प्रॉफिट कम है, तो फिर उनको बेच देना ज़रूरी है। और इसलिए सरकारी बैंकों का भी ये हाल हुआ है कि वो प्रॉफिट के चक्कर में घूमते रहते हैं, वो इसलिए बिल्कुल निजी बैंकों की तरह काम करने लगे हैं। कहाँ उनको छोटे किसान, छोटे व्यापारी, छोटे जो लोग हैं उन तक पैसा पहुंचाना, उन तक क्रेडिट पहुंचाना उनका काम था। वहाँ उसके जगह वो कहते हैं कि भैया इनको पैसे दो, ये कार लोन दे दो, ये हाउसिंग लोन दे दो, ये संपन्न लोग हैं, ये हमको पैसे वापस कर सकेंगे और उससे हमारा प्रॉफिट होगा। क्योंकि उनका भी जो जिस तरीके से वो काम करते हैं बिल्कुल निजी निजी बैंकों की तरह करते हैं। यानी जहां ज़रूरी है कि सरकारी जो दखल, सीधा सरकारी दखल जो बैंकों पर है वो नहीं होना चाहिए। बैंकों का अपना मैनेजमेंट होना चाहिए और इस मैनेजमेंट को की देखरेख जो होनी चाहिए वो बाबुओं के हाथ नहीं होनी चाहिए, वो जो प्रोफेशनल लोग हैं उनके हाथ में होने चाहिए। इसका जो ओवरसाइट है, इसके ऊपर जो नज़र रखी जाए वो पार्लियामेंट करे या कोई कमेटी करे बैंकिंग, उसमें जज हो, बाकी लोग हों, इस तरीके से इसको देखा जाए और सरकारी या नेताओं के दखल से उसको हटा दिया जाए या बाबुओं के दखल से वो हटा दिया जाए। ये ना करके उनको बेचने का गेम चल रहा है। जो जिन लोगों ने लोन लेकर पैसे वापस नहीं किए, जिन्होंने इन बैंकों का ये हाल किया, वही लोग पैसे उठाकर अब ये बैंक खरीद लेंगे। यानी कि निजीकरण एक तरीके का लूट ही है, बैंक लूट। हमारा पैसा, आम आदमी का पैसा, जिससे ये बैंक बने थे, जिससे इस बैंकों को रिकैपिटलाइज किया जाएगा क्योंकि इनको घाटा हो रहा है और सरकारी पैसा दिया जाएगा हम टैक्स देने वाले लोगों का, वही उसी तरीके से इनको सजा धजा कर बनाया जाएगा और जो बड़े संपन्न लोग हैं उनको खरीद लेंगे जिन्होंने इन्हीं बैंक से पैसे लेकर इसको वापस नहीं किया। यही है बैंक निजीकरण का हिसाब किताब। आज का एपिसोड न्यूज़ क्लिक देखते रहिए, न्यूज़ क्लिक को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे ये वीडियो शेयर भी जरूर कीजिए।